नमस्कार दोस्तों, welcome to Adarsh IAS Academy. Adarsh IAS Academy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम अनुश्री मिश्रा है। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा होगा कि मैं आपको संधि विच्छेद का पार्ट थ्री पढ़ा रही हूँ। अर्थात आपके पहले संधि में आपकी जो है स्वर संधि वो कंप्लीट हो चुकी है। मतलब मैंने आपको स्वर संधि पढ़ा दी है। अब आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और अगर हो तो मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन पर बताएँ। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो एक वीडियो पर लाइक और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर बनता है और वीडियो को जितना हो सके अपने ग्रुप्स में शेयर करिए। ठीक है गाइस, तो अब हम बात करते हैं व्यंजन संधि के बारे में। सबसे पहले हमने संधि के बारे में क्या बताया, संधि की डिफिनीशन कि प्रथम पद, ऐसे संधि में दो पद होते हैं, एक प्रथम पद और एक द्वितीय पद। तो मैंने क्या बताया आपको, यदि प्रथम पद का अंतिम वर्ण मतलब जो लास्ट में आता है और द्वितीय पद का प्रथम वर्ण जो पहले आता है, ठीक, इन दोनों को जब हम योग करते हैं, इन दोनों को मिलाते हैं, तो इससे क्या होता है, संधि में परिवर्तन उत्पन्न होता है। तो संधि में क्या होता है, परिवर्तन उत्पन्न होता है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, संधि विच्छेद। इसे हम क्या कहते हैं, संधि विच्छेद कहते हैं। तो जहाँ तक बात करते हैं व्यंजन संधि के बारे में, तो व्यंजन संधि का मतलब ये होता है का, खा, गा, मतलब का से लेकर आपका ज्ञा से ज्ञानी तक जो हमारे वर्ण होते हैं, इनसे मिलकर अगर कोई शब्द बना है और उसकी संधि की जाती है तो उसको क्या कहते हैं, व्यंजन संधि। देखिए व्यंजन संधि के निम्नलिखित तरीके होते हैं इसे जानने के। तो इन्हें पहचानने का एक ज़रिया होता है, एक तरीका होता है कि आपको संधि के बाद ऐसे हलंत, मतलब एक वर्ण में आपको हलंत दिखाई देगा। जैसे आपको माँ के नीचे डंडी दिखाई दे रही है, सा के नीचे दिखाई दे रही है, तो इसमें भी होती है। और अगर है किसी भी वर्ण में लगी है, किसी भी संधि में लगी है, तो आप बिना ये जाने उसे उसमें संधि पे टिक कर देना, व्यंजन संधि पे, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब हम बात करते हैं व्यंजन संधि के बारे में। व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने पर, मतलब कि स्वर आए या व्यंजन आए, क्या होता है, व्यंजन आने पर उसे व्यंजन संधि कहते हैं। मतलब है कि व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने पर जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं, व्यंजन संधि कहते हैं, ठीक है। स्वर प्लस व्यंजन बराबर क्या होता है, व्यंजन संधि। व्यंजन प्लस स्वर बराबर क्या होता है, व्यंजन संधि। और व्यंजन और प्लस व्यंजन बराबर क्या होता है, व्यंजन संधि। मतलब कि स्वर या व्यंजन आए प्रथम और द्वितीय पद में तब भी व्यंजन संधि, यदि प्रथम और द्वितीय पद में व्यंजन और स्वर आए तब भी हमारी व्यंजन संधि होगी। अब हम लोग आगे बात करते हैं। लिखा है ये सभी वर्ण हैं जिनके बारे में आपको जान लेना ज़रूरी है, क्योंकि जब मैं व्यंजन संधि पढ़ाऊंगी तब मैं इन शब्दों का प्रयोग करूंगी, आदेश, आगम, लोप, प्रकृति भाव, तो आपको ये जान लेना ज़रूरी है। आदेश के बारे में अगर हम बात करें तो क्या होता है, किसी वर्ण को बदल कर, किसी वर्ण को बदल कर उसके स्थान पर नया वर्ण लिख देना, ठीक है। जैसे कि किसी वर्ण का लोप हुआ, जैसे माँ की बिंदी का लोप हुआ, यहाँ पर माँ की बिंदी है और इसके बाद इन सबको जब हम लोगों ने मिलाया तो ये माँ की बिंदी जो है ये दूसरे उसमें चेंज हो गई, तो इसको क्या कह देते हैं, आदेश। मतलब कि हम आदेश दे दें कि तुम नहीं, तुम चेयर पर बैठो, तो क्या है, हमने दूसरे पद को उठाकर उसके स्थान पर दूसरा पद रख दिया, तो इसे क्या कह देंगे, आदेश कह देंगे। अब बात करते हैं आगम की, कि यदि कोई नया वर्ण जोड़ने की प्रक्रिया हो रही हो, मतलब कि कोई नया वर्ण जोड़ा जाए तो उसको क्या कहते हैं, आगम। जैसे लिख दिया संस्कृत, तो क्या हो जाएगा, देखिए संस्कृत जब ऐसे लिखा जाता है, संस्कृत, ठीक, ऐसे लिखा जाता है, तो क्या हो जाएगा, सा और फिर ये माँ वो भी कैसी है, आधी है, फिर क्रा और फिर ता, ऐसे लिखा जाएगा कुछ इस प्रकार। लेकिन अब हमने इसके बीच में जोड़ा क्या, ये जो आधी माँ है इसको हम बिंदी भी लिख सकते हैं। कैसे, बिंदी, माँ की बिंदी। अब इस माँ की बिंदी में की जगह पे क्या आता है आपका, क्या आता है, सावर्ण। क्या आता है, सावर्ण। अभी मैं आपको रूल बताऊंगी। तो ये जो सावर्ण है ये किसका, इसका आने को क्या कहते हैं, इसके आने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, ए आगम। कि कोई नया वर्ण जोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, आगम कहते हैं। अब बात करते हैं लोप, मतलब कि लोप से आपने पढ़ा होगा लुप्त होना, लुप्त वर्ण, लुप्त शब्द पढ़ा होगा। तो इसमें क्या होता है, लुप्त होने में मतलब है किसी वर्ण को हटा देना, किसी वर्ण को हटा देना क्या कहलाता है, लोप कहलाता है। अब हम बात करें प्रकृति भाव की, किसके बारे में बात करें, प्रकृति भाव के बारे में। तो जब कोई परिवर्तन ना हो, क्या, जब कोई परिवर्तन ना हो, जैसे लिख दिया प्रातः काल। तो क्या हो जाएगा, हम इसको ऐसे ही लिखते हैं, अगर हम इसे संधि में ना तोड़ें तब भी हम ऐसे ही लिखते हैं, प्रातः धन काल। ठीक, इसको हम तब भी ऐसे ही लिखेंगे कि प्रातः काल, तब भी ऐसे ही लिखते हैं। और जब संधि विच्छेद करते हैं तो बस यहाँ पर एक प्लस का निशान बना देते हैं। तो I hope कि आपको इन शब्दों का अर्थ पता चल गया होगा कि ये क्या है। ठीक, अब आपको व्यंजन संधि के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज हो गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं आगे नियम नंबर एक। नियम नंबर एक के बारे में बात करें तो क्या होता है, यदि ध्यान से देखिएगा, यदि वर्ग के प्रथम वर्ण के साथ, यदि वर्ग के प्रथम वर्ग के, यदि वर्ग के प्रथम वर्ण के साथ कोई सघोष वर्ण, इसीलिए मैंने आपको वर्ण वाला वाला चैप्टर पढ़ा रखा है कि मैं सघोष सघोष बोलूँगी तो आपको याद आ जाना चाहिए, किसी सघोष वर्ण का योग हो तो ठीक है। अब याद रखना है आपको कि यदि वर्ग में पांचवें अक्षर को छोड़कर, जैसे काखा गा अंगा में अंगा हो गया, टाठा डाडा इया में इया हो गया, ठीक है, ताथा दादा ना, ठीक है, पापा बाबा माँ, तो ये सब जब आते हैं तब इनको छोड़कर, मतलब पांचवा अक्षर छोड़कर, पांचवा अक्षर छोड़कर, ठीक है, तो प्रथम वर्ण आने ही, तो प्रथम वर्ण अपने ही वर्ग के तृतीय वर्ग में आदेश हो जाता है। जैसे लिखा है ता था दा धा ना, तो ना को तो छोड़ देते हैं, ठीक है। अब उसके पास क्या लिखा है आपका, किसमें आदेश हो जाता है, दा में। किसमें आदेश हो जाता है, दा में। और अगर ता आए तो ध्यान से देखना उदाहरण, इसीलिए मैं जैसे लिख दिया सदाचार, तो ताथा दादा वाली लाइन में जो दा है ये तीसरे अक्षर में है, कैसा तीसरा अक्षर है, तो तीसरा अक्षर किसमें बदल जाता है, प्रथम वर्ण। किससे में बदल जाता है, प्रथम वर्ण में। तो क्या हो जाएगा, सत प्लस आचार, क्या हो जाएगा, सत प्लस आचार अर्थात व्यंजन संधि। क्या हो जाएगा, सत प्लस आचार अर्थात व्यंजन संधि। अब लिखा है दिगंबर, तो गा जो है ये तीसरा वर्ण है, का खा गा, ठीक है, गा जो है हमारा तीसरा वर्ण है, तो ये किसका वर्ण है, का का, तो गा की जगह पे क्या हो जाएगा, का आदेश हो जाएगा। और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, दिक प्लस अंबर अर्थात व्यंजन संधि। अब बात करें अजंत, किसके बारे में, अजंत के बारे में बात करें तो चा छा जा, जा किसका अक्षर है, चा का, तो जा की जगह पे क्या हो जाएगा, चा, अच धन अंत, ठीक है, अब बात करें अब्द, किसके बारे में? अब्द के बारे में बात करें तो क्या होगा? अप धन दा, क्या होगा? अप धन दा अर्थात व्यंजन संधि। अब आ गया आपका सदानंद, क्या? सदानंद, तो दा जो है ये तीसरे अक्षर पर है, तो ता था दा अर्थात ता इसका क्या है? तीसरा अक्षर, फिर क्या हो जाएगा आपका? सत धन आनंद। अब उसी तरह लिखा है आपका अब्ज, बा कैसा है? बा पा फा बा, बा तीसरा है, इसमें हमें जब हमें व्यंजन संधि में कटे अक्षर को ध्यान नहीं देना है, ठीक है। हाँ, अब बा आया है तो क्या होगा? अप धन जा, और अगर हम अप का मतलब जाने तो अप माने क्या होता है? जल, अर्थात क्या हो जाएगी यहाँ पर? व्यंजन संधि हो जाएगी। ठीक है गाइस, अब बात करते हैं नियम नंबर दो की। लिखा है यदि प्रथम वर्ण के बाद, यदि प्रथम वर्ण के बाद नासिका, मतलब कि इसमें क्या है, पांचवा अक्षर छोड़ दिया जाता है, लेकिन इसमें क्या है, पांचवा अक्षर ले लिया जाता है। इसमें केवल पांचवें अक्षर की बात की जा रही है कि पांचवें वर्ण का योग हो तो क्या होता है, तो प्रथम वर्ण के पांचवें अक्षर में बदल जाता है। देखिए जैसे लिखा है सन मार्ग, क्या लिखा है? सन्मार्ग, तो क्या होगा, जो ना है ये अपने प्रथम में बदल जाएगा। तो क्या होता है, ता था दा धा ना। तो मैंने क्या बोला कि ये जो पांचवा अक्षर है ये प्रथम वर्ण में बदल जाता है, तो किसमें बदल जाएगा? ता में बदल जाएगा। तो क्या हो जाएगा? सत धन मार्ग। क्या हो जाएगा? सत धन मार्ग, अर्थात व्यंजन संधि। यदि प्रथम वर्ण के बाद नासिका में पांचवें वर्ण का योग हो तो क्या होता है, पांचवा वर्ण जो है वो प्रथम पद में बदल जाता है। अब कुछ एग्जाम्पल हैं जिनको हम देख लेते हैं। जैसे लिखा है जन माता, क्या? जगन माता, तो जो ना है इसका पांचों पहला अक्षर क्या है? ता, तो इसका क्या हो जाएगा? जगत प्लस माता। अब जैसे ना लिखा है तो क्या हो जाएगा? जगत धन मोहिनी। क्या हो जाएगा? जगत धन मोहिनी। ठीक है गाइस, अब बात करें सन नारी, तो आधी ना है तो क्या हो जाएगा? सत धन नारी। क्या हो जाएगा? सत धन नारी। अब बात करें वाग्धरी, किसकी? वाग्धरी, तो गा है आधा अक्षर और का खा, तो का है इसका तीसरा, तो क्या हो गया? वाक धन हरि। ठीक है गाइस, अब युद्ध है तो युद्ध धन धा, युद्ध धन धा, ता था धा। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी।
अब हम लोग बात करते हैं रूल नंबर थ्री में, ठीक। रूल नंबर तीन के बारे में बात करें तो क्या लिखा है, यदि वर्ग के प्रथम वर्ग, यदि वर्ण के प्रथम वर्ण का योग हो और उसके बाद हा वर्ण का योग हो, ठीक है, मतलब प्रथम वर्ण के बाद हा वर्ण आए तो पहला वर्ण तीसरे में बदल जाता है। देखिए बोला गया है यदि प्रथम वर्ग में प्रथम वर्ग में प्रथम वर्ण का योग हो, आप देख रहे होंगे ये प्रथम वर्ग में प्रथम वर्ण है, जैसे क्या है का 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 खा गा घा गा का खा गा घा अंगा का प्रथम वर्ग क्या होता है, का होता है, और उसके बाद जस्ट क्या है हा आए तो क्या हो जाता है आपका, ये किसमें बदल जाता है, गा में। किसमें, गा में, वो भी किसमें बदलेगा, हा के सामने जो आ रहा है। जैसे लिखा है वाक धन हरि, तो इसका क्या हो जाएगा, वाघ हरि, ठीक, वाघ हरि या वाघ हरि। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है गाइस। अब बात करते हैं सिद्धांत, तो क्या होगा, सित, क्यों कि हमारा जो हा है उसके पहले दा आ रहा है और दा का प्रथम वर्ण क्या होता है, ता, ठीक है, क्या होता है, दा का प्रथम वर्ण ता होता है, तो क्या हो जाएगा, सित प्लस हांत। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब बात करें उज्जीन, तो क्या होगा, चा छा जा, तो जा जो है आधी ये किसमें बदलेगी, चा में बदल जाएगी, तो क्या हो जाएगा, उच्च सॉरी अच धन हीन, अज्झीन, अज्झीन का क्या हो जाएगा, अच धन हीन। अब बात करते हैं आगे, क्या लिखा है, उद्धार, तो क्या हो जाएगा, उत धन धार। ये सभी जो मैंने एग्जाम्पल लिए हैं ये आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। मेरे जो नोट्स हैं ये मैं ऐसे आपको दिए दे रही हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और सेम वैसे ही करिएगा। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ऐसे ले सकते हैं और आप मुझे अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं। ये देखिए, ठीक है, आप स्क्रीनशॉट लेकर सेम इसी तरह अपने वीडियो बना लीजिए, सॉरी अपने नोट्स बना लीजिए। अब बात करते हैं रूल नंबर चार की। लिखा है वर्ग के चौथे वर्ण के बाद, क्या लिखा है, वर्ग के चौथे वर्ण के बाद ती, तीस चौथे के बाद तीसरा और चौथे वर्ण का योग होता है तो क्या होता है, तो पहले वाले चौथे वर्ण के बाद तीसरा वर्ण हो जाता है। क्या, पहले वाले चौथे वर्ण के बाद तीसरा वर्ण हो जाता है। अब आप ध्यान देखेंगे, मैंने क्या बोला, ये जो हमारा घा है ये क्या है, इसका इसका हमारा तीसरा वर्ण क्या है? ये देखिए काखा गागा वाली लाइन में क्या है? चौथा। तो इसका तीसरा क्या होगा? गा। क्या होगा इसका तीसरा? गा। अब आप ध्यान से देखिए, ये जो हमारा घा लिखा हुआ है, ये ये हमारा आधा लिखा है। और मैंने आपको क्या बताया है कि ये जो हमारा घा है, ठीक है, क्या हमारा घा है, ये अपने तीसरे में बदल जाएगा। किसमें बदल जाएगा? तीसरे में। तो इसका तीसरा क्या होगा? गा। वो भी क्या होगा? आधा। क्या होगा? आधा। तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, घा को जब हम लोग आधा लिखेंगे, वो भी तीसरे में चेंज करके, तो कागज लिखेंगे। क्या लिखेंगे? कागज लिखेंगे। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। ठीक है, वर्ग के चौथे वर्ण के बाद तीसरा और चौथे वर्ण का योग हो, ठीक है, तो क्या होता है, चौथा वर्ण हमेशा तीसरे में परिवर्तित हो जाता है। और यहाँ पे कौन सी संधि होगी? व्यंजन संधि होगी। आप देख रहे होंगे सब में ये नीचे हलंत लगा हुआ है। अब हम लोग आगे बात करते हैं पांचवें नंबर पे। पांचवें नंबर क्या लिखा हुआ है? यदि दा वर्ण के पहले, क्या दा वर्ण के पहले मूर्ध स्वर आए। अब आप मेरा एक काम करेंगे, आप वीडियो को पॉज करके पहले मुझे कमेंट सेक्शन पे ये बताएंगे कि मूर्ध स्वर क्या होते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं यदि दा वर्ण के पहले, सिर्फ और सिर्फ दा के बारे में बात की जा रही है कि पहले मूर्ध स्वर री आए। क्या आए? री आए। री से ऋषि आए तो दा के स्थान पर क्या हो जाता है? ड़ा। दा के स्थान पर क्या हो जाता है? ड़ा। जैसे लिखा है, और री जो है ऐसे नहीं लिखा होता है, री हर हर अक्षर में नीचे ऐसे लगा होता है। तो क्या है आपका, जैसे आपका मृण्मय, ठीक है, तो इसमें क्या हो गया, ये चीज़ देखिए आधी लिखी है, जिसके नीचे हलंत है वो हमेशा आधा होता है। क्या होता है? आधा होता है। तो जैसे लिखा है मृण्मय, तो इसका क्या हो जाएगा? मृ, और इसको हम लोग किसमें चेंज करेंगे? आधी दा में, तो मृद मय। इसको हम लोग किसमें चेंज करेंगे? आधी दा में चेंज करेंगे। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं मृण्मयी, तो इसी तरह क्या हो जाएगा? मृद धनमयी। और ध्यान रखिएगा यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दा के बारे में बात की जा रही है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ड़ा इसके बारे में बात की जा रही है। अब बात करते हैं हम लोग आगे, क्या लिखा है? मृण मूर्ति। क्या लिखा है? मृण मूर्ति। तो मृद धन मूर्ति, और इसमें क्या हो जाएगी? आपकी व्यंजन संधि हो जाएगी। I hope guys कि आपको कंफर्म क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अभी मैं आपको स्क्रीनशॉट लेने के लिए वीडियो को फिर से एक बार सारे नोट्स दिखाती हूँ और आप स्क्रीनशॉट लेकर सेम उसी तरह नोट डाउन करिए और पढ़िए। अब बात करते हैं रूल नंबर छः के बारे में। लिखा है कि यदि प्रथम पद का अंतिम वर्ण स्वर रहित माँ हो, मतलब आधा माँ हो, ठीक है। जब हम कभी कहें कि स्वर रहित माँ लिखो, स्वर रहित ना लिखो, स्वर रहित धा लिखो, तब हम उसके नीचे हलंत लगा देते हैं और कहते हैं कि यही है स्वर रहित माँ या स्वर रहित धा या ना, ठीक है। तो क्या है, यदि प्रथम पद का अंतिम वर्ण स्वर रहित माँ हो, ठीक है, और इसके आगे का से लेकर माँ तक, का खा ग घ अंगा चा छा झा झ इया टा ठा डा ढा अणा प फ ब भ मा, यहाँ तक कोई भी वर्ण आए तो माँ वर्ण के स्थान पर दो प्रकार के बदलाव आते हैं। यदि प्रथम पद का अंतिम वर्ण स्वर रहित माँ हो तो, ठीक, और इसके बाद दूसरे पद में का से लेकर माँ तक कोई वर्ण आए तो माँ वर्ण के स्थान पर दो प्रकार के बदलाव आते हैं। पहला, ये जो बिंदी है इसमें चेंज आता है, क्योंकि माँ की बिंदी, आधे माँ की बिंदी या स्वर रहित माँ की बिंदी इस तरह भी होती है, माँ इस तरह भी लिखी जाती है, और सामने वाले वर्ण का पांचवा, सामने वाले वर्ग का पांचवा वर्ण लिख सकते हैं। बात करते हैं उदाहरण की, तो उदाहरण में क्या लिखा है आपका, शंकर, क्या लिखा है, शंकर। तो क्या हो जाएगा, ये जो माँ है ये चेंज हो जाएगा, क्योंकि क्यों चेंज होगा, अब ध्यान से देखिए, लिखा है शंकर, ये जो का है ये आपका क्या है, का से माँ तक कोई एक वर्ण है, ठीक है, माना, तो ये जो माँ है ये किसमें चेंज हो जाएगी, शम धन कर में। I hope guys कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है, कि यदि प्रथम पद का अंतिम वर्ण स्वर रहित माँ हो और इसके आगे क्या हो, का से लेकर माँ तक, का खा गा अंगा से कर माँ तक आए, तो माँ के स्थान पर दो प्रकार के बदलाव आते हैं। पहला बिंदी हो जाती है, दूसरा क्या है, स्वर के सामने आपका पांचवें वर्ग में चेंजमेंट हो जाता है। अब आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और इसी तरह आपको अपने नोट्स बनाने हैं और पढ़ाई करनी है। मैं आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ कि आपको स्क्रीनशॉट लेने में आसानी रहे, ठीक है गाइस। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे एक बार लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को जितना हो सके शेयर करिए अपने ग्रुप्स में, और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इसके कुल आपके पंद्रह सोलह रूल हैं जो कि बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएंगे, तो आप भी मेरा सहयोग करिए, कमेंट पर बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है। Thank you so much guys, bye bye.